हेलो स्टुद्न इवेलकम बैक लास्ट वीडियों वी डिसकसिंग अबाउट हैलो इलकेंज та हैलो ओररींज हम लोगोंने स्टार्ट कर दी थी और हैलो इलकेंज डिसकस किया था अपने वीडियों में लास्ट लेक्चर में आज हम लोग कंटिण्यू करेंगे with नॉमंचलेच पढ़ते हैं, two types के name हम लोग discuss करते हैं, first one common name, एक तो हम क्या पढ़ते हैं, compound के common name को study करते हैं, और एक इनके IUPAC, IUPAC name हम लोग discuss करते हैं, तो तो मैंने आपको एक और important बात बताई थी, कि जो हमारे hello alcanes and hello arines हैं, इन्ही को ही हम लोग क्या बोलते हैं, alkyl halides and aryl halides बोलते हैं, तो जब हम लोग hello alcanes का nomenclature गटते हैं, तो commonly हम लोग hello alcanes को क्या बोलते हैं, alkyl halides बोलते हैं, common name इस type के compounds को जो दिया जाता है, वो कि alkyl halide की थरे से, और IUPAC name इनको देते हैं, halo alcanes की थरे से, halo का मतलब आपको बताया था, halogen, ठीक है, alkyl मतलब alkyl की हम लोग बात कर रहे हैं, carbon item की chain की हम लोग बात कर रहे हैं, यहां पे भी halide represents the halogen atom and alkyl represents the chain of carbon atom, carbon atom की chain को हम लोग alkyl बोलते हैं, ठीक है, alkyl group हम लोग बो होते हैं, myth, ठीक है, 2 carbon, 8, 3 को probe, 4 को beaut, 5 को paint, यहां हम लोग 11 में ही पढ़ चुके हैं, ठीक है, और 11 में भी हमने nomenclature को काफी detail में study किया हुआ है, जो first unit हमने वहां पे 11 में organic ही पढ़ी थी, उदर हम लोग nomenclature कर चुके थे, यहां पे हम ही क्या करना है, हर unit के अंदर one by one n hello aliens के बारे में, तो examples के साथ इसको करते हैं, मान दीजिए सबसे simplest examples, suppose मेरे पास है, CH3CL, मुझे इस compound का क्या करना है, नाम लिखना है, तो सबसे पहले तो मैं लिखते हूँ, उसका common name, ठीक है, common name जो हम लोगों को लिखने होते हैं, आपको पता है, common name हम लोग mention कर लेते हैं, पर हम लोगों से जो names पूछे जाते हैं, that are the IOPSC names, लेकिन मैं आपको common name में पतारी में, यहाँ पर, common name हमें किस तरह से लिखने है, alkyl, halide की तरह से, alkyl मतलब alkyl group, यह हमारा यहाँ पर alkyl group है, कितने carbon atoms यहाँ पर present है, only one carbon atom, one carbon atom is known as myth, ठीक है, और यह हमारा alkyl group है, तो क्लोरीन है, तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, chloride लिखेंगे, तो इस compound का common name क्या हो गया, methyl, chloride हो गया, so simple, next, इसी का अगर मुझे लिखना है, IUPAC name, अगर मैं इसका IUPAC name लिखना चाहरे हूँ, तो मैं इसको क्या लिखूंगी, halogen क्लोरीन है, तो क्लोरीन को क्या one carbon item, same myth, ठीक है, और in, single bond है, तो single bond के लिए हम लोग in word use करते हैं, double bond के लिए, in and triple bond के लिए आएं, तो इसका नाम क्या हो गया, chloromethine, ठीक है, second type हम लोग इस नोर क्या बढ़ते थे, कि मान लोग हमारे पास कुछ इस type का example है, CH3, CH, CL and CH3, ठीक है, इसका हमें nomenclature करना है, त उस functional group को सबसे कम number हमें मिलना चाहिए, एक तो हम लोग का करते है, longest chain को select करते है, second जो हमारा main group है, जो हमारा functional group है, उस functional group को क्या मिलना चाहिए, lowest possible number हमें उसको देना है, तो हम क्या करते है, हम यहां से दे commitment, left side से, right side से numbering करके देखते है, अगर left side start करेंगे, तो 1, 2, 3, halogen को 2nd number ही मिलेगा, तो कहीं से भी numbering कर लीजिए, इसको मिलना है 2nd number ही, ठीक है, और total carbon atoms की जो chain है, वो कितने carbon atoms की chain है, 3 carbon atoms की, 3 को हम लोग क्या बोलते हैं, probe बोलते हैं, और यहाँ पर क्या present है, single bond present है, तो नाम लिखने का तरीका क्या था, कि सबसे पहले हम लोग जो हमारे substituent हो जो हमारे groups होते हैं, उसका नाम लिखते हैं, with their position, तो second position पर हमारा chlorine group है, इसका IUPAC name अगर लिखेंगे, तो क्या होगा वो name, 2 chloro, second position पर chlorine है, तो क्या लिख लेंगे, 2 chloro, 3 carbon atom है, तो probe, and single bond है, तो 1, तो इसका IUPAC name क्या हो गया, 2 chloro propane, अगर इसका नाम लिखना होता, तो इस isopropyl chloride, इसका woman name क्या होता है, isopropyl chloride है, तो हमें main यहाँ पर deal करना है, इसके साथ, IUPAC nomenclature के साथ, अब मान लो, इसी तरह से मैंने हाँ पर क्या लिखा, suppose मैं लिखा CH3, CH2, CH, CL, and CH3, तो rule हमारा क्या कहता है, कि एक तो हमें longest possible chain को select करना होता है, तो यहाँ पर हम लोगों के पास straight chain ही है, अभी तक जो हम लोग example यहाँ पर ले रहे हैं, सभी के अंदर straight chain की ही बात कर रहे थे, तो यहाँ पर देखिए, second case हमारा क्या है, second step यहाँ पर क्या है, कि जो हमारा halogen group है, halogen atom है, इसको क्या मिलना चाहिए, lowest number इसको मिलना चाहिए, अगर हम लोग left side से numbering start करत उनको क्या मिल रहे है, number two मिल रहे है, तो मैं नम्रे कहां से start करूँगी, यहाँ से, right side से, तो इसका नम क्या होगा, दिखे, two chloro and four carbon items, means bute and single bone in, नाम क्या हो गया, इसका two chlorobutene हो गया, अब इसी तरह ऐसा आपको पता है, कि अगर हमारे पास यहाँ तो, यह तो मैंने जो examples इसलिए है, अभी तक यह सारे कुम से है, हमारे mono halogenated compounds है, एक-एक halogen item यहाँ पर present है, माल लीजे हम halogen items को क्या करते हैं, यहाँ पर increase करते हैं, suppose क्या ले ले हैं, हम लोग, अब दो-दो halogen atom ले ले लेते हैं, suppose di halogenated हमारे पास compound है, तो मैं एक example लेती हूँ, CH3, CH, CL, CH, CL and CH3, ठीक है, suppose यह है मेरे पास, अब longest chain तो मेरे यही है, carbon atoms की chain तो, numbering start करूँगी, left side से अगर numbering करूँगी तो इसको number क्या मिलेगा, 1, 2, 3 and 4, functional groups को number मिल रहे हैं, हाँ पर second and third, right side से numbering करूँगी तो भी 1, 2, 3 and 4, second and third number ही मिल रहे हैं, तो कहीं से भी start करते हूँ, नाम हम कैसे ल रहे हैं, तो देखिए, second and third position पर chlorine है, चाहे किसी भी side से numbering कर लीजिए, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, 2, 3, दोनों मेरे पास same है, अगर same halogen आ रहे हैं, तभी हमें words dye, try यह सब लगाने होते हैं, तो दो है मेरे पास, यानि की dye, chlorine है, यानि की chloro, 4 carbon atoms means beaut and single bonds, carbon atom की chain में कौन सा पॉंड, extra single bond ही है, जिसना नाम क्या हो गया, 2, 3, dichloro, butane, ठीक है, next, simple सा हो गया, अगर मेरे पास 2 halogen present है, तो ऐसा तो कोई rule नहीं है, कि दोनों halogen मेरे पास same ही होने चाहिए, दोनों halogen यहाँ पर क्या हो सकते थे, different भी हो सकते थे, मान लीजे, next example, CH3, CH, BR, CH, CL, and CH3, अब यहाँ पर same भी है, वैसे तो 4 carbon atoms की ही chain है, और second और third position पर ही मेरे यह functional groups, यानि की halogen यहाँ पर present है, difference क्या है, यहाँ पर दोनों halogen same थे, chlorine atoms थे, यहाँ पर different है, अब इस चीच का आपको ध्यान रखना है, जब हम लोगों के पास में दो अलग-अलग halogen presents है, तो obviously हमें न हम लिखा जाता है, जो alphabetically पहले आता है, तो इसके लिए मैं ब्रोमो लिखूंगे, इसके लिए क्रोरो लिखूंगी, बी जो है, वो alphabetically पहले आता है, तो पहले नाम किसका लिखेंगे, ब्रोमीन का, और nomenclature करेंगे, जब numbering देंगे, तो left side से अगर numbering करेंगे, तो second और third position ही आ रही है, right side से numbering करेंगे, तो भी second और third position ही आ रही है, लेकिन हमें क्या देखना है, alphabetically हम जिस हैलोजन को पहले लिखेंगे, उसी हैलोजन को कम number मिलना चाहिए, ठीक है, छोटा number उसी को मिलना चाहिए, तो इसको यहां से second number मिल रहा है, और यहां से इसको third number मिल रहा है, second position पर bromine है, तो क्या लिख देते हैं, two bromo, अब दूसरा है, तो कॉमा लगा करके next क्या हो गया, three chloro, अगर यह दोनों same होते, तो हम लोग divert का use करते हैं, अब यह different है, तो हमें आपे divert का use नहीं करना, simple हमें इसी तरह से लिखेंगे, like two bromo, three chloro, four carbon atoms हैं, इसके लिए but and single bone मतला aim, ठीक है, तो जब हमारा functional group present होगा, तो priority किसको दी जाएगी, functional group को दी जाएगी, functional group को कम से कम number मिलना चाहिए, अभी तक जो हम लोगोंने examples किये हैं, यह सारे किस type के compounds के example है, saturated compounds के, ठीक है, saturated alkyne halides या saturated halo alkane की हमें आपे बात कर रहे थे, अगर हमारे पास आजाए, unsaturated, unsaturated का मतलब containing multiple bones, double या triple bone अगर आजाए, तो nomenclature का rule क्या कहता है, जो हम लोगोंने 11th class में rules फड़े थे, तो वो nomenclature का rule क्या कहता है, that our multiple bone means double or triple bone must get the lowest number, double या triple bone को priority ली जाती है, double or triple bone को कम number मिलना चाहिए, और उसके बाद चाहिए, इसको कितना भी number मिले, ठीक है, लेकिन होगा लिखा पहले किसको जाएगा, हमारे function group को ही लिखा जाएगा, ठीक है, और मानलीजे, अगर हम लोग बात करते हैं, hello arines की, ये तो हम लोगोंने open chain वाले compounds देखे हैं सारे, ठीक है, यहाँ पर कोई आपको close ring तो नहीं दिखाई दी, and suppose अब मैं यहाँ पर close ring ले लेती ह है, एक chlorine item, ये है मेरी benzene ring, और benzene ring के ओपर कौन present है, chlorine present है, तो इसका common name and IUPAC name दोनों same ही है, एक chlorine present है, तो उसके लिए क्या लिखेंगे, chloro, किस पर present है, benzene पर present है, तो इसका नाम क्या होगा, chloro, benzene, वही है, same 11 वाले, ठीक है, simple simple सा concept का आपको याद होना चाहिए, अब मानल literature, alphabetically ही हमें करना होता है, मानल लीजे, अब same group आ रहे है, benzene ring पे, ये मेरी benzene, यहाँ पे और यहाँ पे present है, chlorine, एक case मैं यहाँ पे ले रही हूँ, suppose, first chlorine atom यहाँ पे है, second chlorine atom है, यहाँ पे, और third case मैं यहाँ पे ले रही हूँ, कि first chlorine atom present है, यहाँ, second chlorine है, यहाँ, benzene रिंके derivatives ह है, benzene क्या होता है, C6H6, यानि कि यह six carbon atoms है, और इन six carbon atoms के साथ यहाँ पे एक-एक hydrogen होते है, जिदा जिदा आपको chlorine दिखाए दे रहे है, it means वहाँ वाला hydrogen है, उसको किसने replace कर रखा है, उसको chlorine ने replace कर रखा है, ठीक है, इसका यही मतलब हुआ, अब first one देखिए, जहाँ प इसमें first carbon, यह second carbon और यह third carbon, यह first carbon, second, third and fourth carbon, अब first और third position, 11 वे हम लोग क्या पढ़ते थे, कि अगर same groups first और second position पर present होते हैं, तो उसको क्या बोला जाता है, ortho, same group, first और third position पर present होते हैं, तो इसको क्या बोलते है, meta बोलते हैं, और अगर मांदीजिए हमारे पास में कौन present है, same group है, हमारे same groups अगर present होते हैं, first and fourth position पे, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, para बोलते हैं, तो जो words हैं, ortho, meta and para, इन words का use किया जाता है commonly, जब हम लोग common name लिखते हैं तो इसको क्या लिखेंगे, देखो, ortho chlorobenzene, it is meta chlorobenzene and it is para chlorobenzene, लेकिन जब हम इसके होता है, दो बार आ रहे हैं, तो डाई लिखेंगे तो इसका निम क्या हो जाएगा, one, two di chlorobenzene यह इसका आईउ-पेसी निम है, और इसका common निम क्या था, ortho chlorobenzene ठीक है, ortho position, यानि ortho में ही आ रहा है कि first or second position है, यानि दो हेलोजन है तो ortho chlorobenzene, इसका इसका आईउ-पेसी निम क्या है, one, three di chlorobenzene और common निम क्या हो जाएगा इसका, metachlorobenzene इसका आईउ-पेसी निम क्या है, one, four di chlorobenzene और इसका common निम क्या हो जाएगा parachlorobenzene ठीक है, यह तो मैंने same halogen atoms की यहाँ पर बात की है, अगर हमारे पास different halogen atoms present है, तो जिस तरह से हमने norman glacier किया था, पिछले case में मतलब की alkyl halides के case में same norman glacier हम यहाँ पर करेंगे alphabetically हमारा जो ग्रूफ पहले आ रहा होगा उसको हम कम number देंगे, ठीक है और उसी का नाम हम क्या करते है, पहले लिखते है अब देखिए, एक दो एक्जामपल जोर है हमारे पास simple simple से मतलब एक दो type और है, उनको वह discuss करते है काफी important है और हमसे एक्जाम में काफी बार पूछे भी जाते है देखिए, मैं एक general example लिख रहे हूं कोई भी, मान लो मेरे पास कोई भी alkyl group है carbon atoms की chain है मेरे पास ये मेरे पास कोई carbon atoms की chain है valency आपको पता है, हम लोग hydrogen लगा करके complete करते है मान लो, एक तो मैंने लिखा ये ये है, ठीक है, और यहाँ पे दो halogen atoms present है, same halogen atoms है, ठीक है, और एक मैं यहाँ पे लिख रही हूं, इस तरीके से दोनों में difference आप easily observe करवा रहे है क्या difference आपको दिख रहा है कि यहाँ पे, यह दोनों halogen पे ते को same है, यह दोनों halogen पे क्या है, same है, इधर दोनों halogen atoms एक ही carbon के साथ attached है, और यहाँ पे दोनों halogen atoms जो है, वो adjacent carbon पे attached है, तो इस तरे से जो हमारे substances present होते हैं, जो compound होते हैं, इनका IUPAC name तो उसी method से ही दिया जाता है, में इस गॉमन लेकिन इनके common names कुछ और है, commonly अगर हमारे एक ही carbon item पे दो same halogen groups present होते हैं, तो उस type के, यह दे को डाइ हलाइट हो गए, दो हलोजन है, उस type के डाइ हलाइट को बोला जाता है, jaminal di-halाइट, jaminal di-halाइट का मतलब अच्छे से समझना कहा है, खेरियू मैं, अगर एक ही carbon atom के उपर दो same halogenes present होते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, jaminal di-halाइट यह simply इसको jam di-halाइट भी बोला जाता है, ठीक है, jaminal di-halाइट और jam di-halाइट, अगर हमारे दोनों same halogenes adjacent carbon पर प्रेजेंट होते हैं, इन adjacent carbon को vicinal carbon भी बोला जाता है, इस वज़े से इनका common name क्या है, देखिए, vicinal di-halाइट, इस type के di-halाइट को क्या बोलते हैं, vicinal di-halाइट होलते हैं, या इनको vicinal di-halाइट, ये भी बोला जाता है, ठीक है, एक ही carbon पर दोनों same halogen है, तो उसका नाम jaminal और jam di-halाइट, और अगर हमारे adjacent, यानि vicinal carbon atoms के ओपर same halogen present है, तो उसका नाम क्या होगा, vicinal di-halाइट, या फिर vicinal di-halाइट, commonly हम उसको ऐसे बोलते हैं, ठीक है, या इसी का एक और नाम भी है, जो jamina di-halाइट हैं, इनको और क्या बोलते हैं, और alkylidine alkylidine halides, और जो हमारे vicinal di-halाइट हैं, इनका दूसरा नाम क्या होता है, alkylidine di-halाइट, alkylidine di-halाइट, यह में किसकी बात करें, common names हैं, ठीक है, यह इसके क्या है, common names है, IOPs की name लिखने का तो वही method है, सेम, हम लोग numbering करेंगे और नाम लिखतेंगे, ठीक है, तो यह हमको ध्यान रखना है, jamina di-halाइट, इसी को बोलते है, alkylidine हैलाइट, यहाँ पर D पहले आ चुका है, डाइट पहले आ चुका है, तो यहाँ di-halाइट नहीं लिखतें, और vicinal di-halाइट को ही क्या बोला जाता है, alkylidine di-halाइट, ठीक है, तो मान लीजे, यहाँ पर suppose मेरे पास क्या present है, दो chlorine present है, तो मैं इसको क्या बोलूँगी, jaminar di-chloride, ठीक है, यहाँ पर मैं मान लीजे, दो chlorine है, तो मैं उसको क्या बोलूँगी, vicinal di-chloride, ठीक है, alkyl जो हारा है, वो तो आपकी carbon atoms की chain के लिए है, कि कितने carbon atoms की chain यहाँ पर present है, ठीक है, तो इस तरह से हमें हापे क्या करेंगे, इसका nomenclature करेंगे, ओके, अब इसको अच्छे से बढ़ेंगे, इन rules को अच्छे से बढ़ेंगे, next video में, next lecture में हम लोग discuss करेंगे, कुछ और examples of nomenclature, ठीक है, तब तक के लिए keep learning, thank you